जैहिंद 26 जन्वरी की ट्रैक्टर परेड के मैं अपने खुद की कहानी बताओं स्वतंत्र लोकतंत्र के किसी भी उत्सुक नागरिक की तरह मैं भी सुभख गाजीपूर बॉर्डर पहुँचे थी और जो उत्सापूर महौल था वैसा मेरी आखोंने बचपन में समझ आने से लेकर और अब तक नहीं देखा था क्रांती के सुन्दर गाने, कतार में लगकर, चाई और रोटी लेते हुए हर जाती और धर्म के लोग मेरे देश का चलता फिरता रंग में रंगा लोकतंत्र, वहां पूरे उठान पड़ था सब मुस्कुरा रहे थी, भीड में धक्का मुक्की तक नहीं थी एक अन्रिटन डिसिप्लिन था सबके अंदर, ना कोई राग, ना द्वेश और ना आक्रोश, बस सबकी आँखों में एक अलोकिक आनन्द और उम्मीद थी जिसने भी वो आलम देखा, बस अभी भूत होकर देखता ही रह गया था मन तब और भी भावक हो उठा, जब रैली शुरू होने के समय, यानी 11 बजे के बाद से, सडक के दोनों तरफ के घरों से मही लाएं, पुरुश और बच्चे निकल कर ट्रेक्टर और ट्रॉली पर बैठे लोगों को सिल्यूट कर रहे थे ठीक वैसे ही, जैसे राजपत पर करते हैं, हमारा भारत उस समय भही खड़ा था, खुद पर शायद गर्व भी कर रहा था कुछ उत्साही लोग दोनों तरफ पीने का पानी और फूल लेकर खड़े थे, पानी पिला रहे थे, फूल बरसा रहे थे माहौल में गेंदे और गुलाबों के खुश्बू थी, और मैं भाई दिल्दीप का तिरंगा लहराता ट्रैक्टर चलाते हुए, पत्रकार फ्रेंड मयंक, जुलेखा और विशेश के साथ बात करती जा रहे थे पूरा रास्ता खुला हुआ था, और हमारे आगे चल रहे हैं कुछ ट्रैक्टर के अलावा रास्ता खाली भी मिल रहा था बस तभी मयंक ने अपने लाइफ कवरेज में कहा कि हम दिल्दी की सीमा के अंदर आ चुके हैं और लगभग उसी समय दिल्दीप को कोई फोन आया और उसने बात करने के बाद मुझसे कहा कि हम घलत रास्ते पर आ गए हैं मैंने ट्रेक्टर साइड में लगाया और फिर रिवर्स में लेकर हम कट तक पहुँचे और वहां से फ्लाइओवर के नीचे आकर वापिस घाजिपूर बॉर्डर की और यूटर्न लिया लेकिन थोड़ा आगे जाकर जानते हैं हमने क्या देखा पुलिस ने लौटने के रास्ते पर डीटीसी की दो बसेज लगा कर रास्ता रोक रखा था यानि कि गलत रास्ते की ओर जाते समय कोई बैरिकेड नहीं थे और सही रास्ते पर मुढने ना देने के लिए रास्ता रोका हुआ था हम तो दिल्ली के बारे में जानते थे तो जल्दी लौट लिए लेकिन जो किसान दिल्ली इसी परेट के लिए आये थे उनसे चूख होना लाजमी था और दिल्ली पुलिस का कोई इंडिकेटर या मार्ग दर्शन था ही नहीं इस आपबीती को आज कहना इसलिए जरूरी है कि आप जाने कि ये सिर्फ एक समझा बूझा ट्रैप था किसान अंदोलन को तोड़ने का और किसानों का दुर्भाग्य कि वे इस ट्रैप में फंस भी गए यानि इस बार तथा कथे चानक्यों की साज़िश कामियाब रही आया ना एक नक्षे के अलावा कोई और दस्तावेज प्रचारितिया पब्लिश हुआ महराल लाल किले की पूरी घटना बहुत दुर्भागी पोर्ण है और इतिहास में कलंक की तरह दर्ज हो गई है लेकिन इसकी साज़िश करने वालों ने देश की असमिता के बारे में त दिखाना था और आंदोलन को एक बारगी जैसे कुचलना था और कम से कम प्रथम द्रिष्ट्या वे इसमें काम्याब हुए भी दिखते हैं यानि लोगतंत्र में एक बार फिर एक शड्य अंत्र हुआ, बड़े पैमाने पर हुआ, लोगतंत्र एक बार फिर शर्मसार हुआ, और इतिहास में एक गणतंत्र दिवस दूशित हो गया किसान के कंदे से बंदूग भी चल गई, और किसान ही गायल भी हो गया इस तरह की साज़िशे आज लोगतंत्र में निहथे का शिकार करवा रही हैं, और हम मानसिक रूप से शिकार हो रहे हैं, बीमार हो रहे हैं हो सके तो इस पहलू पर भी विचार कर लें मुझे यकीन है आप विचार भी कर सकेंगे और दिल में कहीं विश्वास भी होगा इस सच पर बस सिर्फ तीन दिन अगर सुबह थोक में आने वाली बीजेपी की आईटी सेल की पोस्ट ना पढ़ें तो पूरा सच भी देख पाएंगे हम और आप आखिर हम सब इसी मिट्टी के लोग हैं इसी गंगा जमनी तहजीब ने हमें पाला है हम कर पाएंगे दूद का दूद और पानी का पानी